सबी किसान भाईयों सबीस तारीक को हम लोग मनूपगण राइस नगर और गंगानगर से लग लग सती निकले थे और 27 तारीक को हम डबा वाड़ी नाका तोड़कर 27 तारीक को सुबै तक बगाड नूबजे हम लोग याप उचे थे और लगातार 12 दिनों से गंगानगर जिले के किसान रोजवान हम लोग याप बेखे हैं और आज पडोस के अंदर अलग अलग जगे हमारी करेक्टर जालियां खड़ी है यहां रोटी पाणी सिब वबस्ता किसानों के दवारा की गई है और मुक्के रूप से जो आने वाड़ी आड़ तारीक का जो प्रोग्राम है उसको लेकर भी गंगानगर जिले के अंदर अलग अलग तैयारियां चल रही है तो मैं आप लोगों से निवेदिन करूँगा कि अनूप गड़ के अंदर आड़ तारीक को दिये से पुरी के पास गयरा बज़े पहुंचे और वहाँ पर हम लोग जाम लगाएंगे आगे हमारे जिला सचीव शोपतराम जी मेगवाड बैटे है वो इसके बारे में विस्तरी जानकारियां देंगे आपको किसान सात्यों नमश्कार आप सभी जानते हैं कि पूरे देशवर में लगबग 12 दिनों से किसान साती दिली के चारों और शड़कों के उपर लटे वे इन 12 दिनों में किसान की पहली जीत तो ये है कि सरकार लगातार पांच दोर की किसानों के साथ वारता हो चुकी है चोथे दोर की वारता में शरकार ने ये शरकार किया कि हम कुछ संसोधनों के साथ इने बिल के अंदर चाहे वो एपीमसी एक्ट को मजबूत करने का सवाल हो चाहे मंडी के बार एक प्राइवेट मंडी में टेक्स लगाने का सवाल हो इस पर सरकार संसोधन करने को त्यार हो गए लेकिन सभी किसान जत्य बंदियों की राय थी कि ये तीनों जो क्रिशी सुधारों के नाम के उपर कानून आये हैं ये कानून ए से लेके जड तक किसान मजदूर व्यपारी विरोधी है इसलिए देश की सरकार जन्द बावना को समझते वे इसे वापिस ले कल की वारता बे नतीजा होने के बाद सरकार ने नो तरीक को वारता के लिए उर्दूबारा बुलाया सरकार की इसके पीचे जो मनसा है इसके पीचे जो सरकार की करूनोलोजी है वो ये है कि किस प्रकार इस किसान को लगातार वारता के चलते उसको ठकाया जाए जिससे किसान कुछ संसोदनों पर बात करके fawnे पर त्यार हो जाए लेकिन किसानों ने अटल फैसला किया है कि जब तक तीनो क्रिशी कानून और विजली संसोधन विदेख 2020 वापिश नहीं होता तब तक यहां से खड़े होके नहीं जाए अगला जो कारे करम है क्योंकि पूरे देश बरके किसान कई मजबूरियों के चलते हैं जैसे हम अमारे गंगा नगर में देख रहे हैं हमारे गंगा नगर में विवा साध्यों का सीजन है पसल की बिजाई का सीजन है इसलिए बड़ी मात्रा में किसान पहले दिन नहीं आए लेकिन आज एक जार से भी ज्यादा किसान अकेले टिकरी बॉडर के उपर गंगा नगर के यहां पर अलग अलग जगह पे अपने तंबू लगा के पके नाके लगा कर बैठे अगर कोई किसान मजबूरी में यहां नहीं पहुंच पा रहा है पहली बार देश के अंदाता ने भारत बंद का आठ तारीक को एलान किया प्योस्ताओं को बंद करके हम सरकार के सामने अपना विरोध दरज का है पहला अजादी के बाद में ऐसा अंदोलन बताया जा रहा है जो अंदोलन बहुती अनुशासी तो बीजेपी अपनी आईटी सेल के माद्यम से जैसे पिछले अंदोलनों को अंतकवाद के नाम पर व अबी भी जिन लोगों के दिमाग खाली है कोई इसको खृलिस्तान कह रहा था कोई कह रहा था कोई कह रहा था इसमें बार से फंडी होता है को पंजाबी बासा में अनुशासन को यह जाबता मैंने ऐसा जाबता आज तक नहीं देखा कि मन्च से आवाउस होने के बाद कोई इदर उदर नहीं जागा आप इदर उदर टेक्टर टालियां देखेंगे किस परकार किसान बड़े दिरिज से कोई किसी में उतावलापन नहीं और हर किसान के दिमाग में एक बात फिट होगी है कि अगर मोदी और मोदी के कंपनी को इस काले कानून के लिए मजबूर करना तो उसका एक मातर रास्ता है संगटी तो के अनुशाषन में गांधिवादी तरीके से इस शरकार का हम मुकाबला कर सकते मैं सारे मित्रों से निवेदन करना चाहूंगा इसको शेर करो जब जंग होती है जंग में रसद सामगरी कोंचाने वाला उसको हलाशरी देने वाला नारा लगाने वाला सब के योगदान को कम करके नहीं आका जा इस शेर करके भी आप अपनी गर मेटे बुमीका को अदा कर सकते ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक बात जानी चाहिए आपने बारा दिन में दर्शे देखा एक ऐसा मेला लगा हुआ है जिसमें लाल जंडे जिसमें हरे जंडे जिसमें पिले जंडे जिसमें नीले जंडे रंग बिरंगे जंडों से अलग-अलग बासा क्षेतर के लोग दिल्ली की सडकों पे आके इस थंड के अंदर जम गें सडकों पे डटे हैं आठ तारीकों बाहरत बंदोर आपका एक दिन उस सरकार को मजबूर करें क्योंकि कुछ लोगों के दिमाग में अभी भी ये चीज बिठा दी जब रेलेवे निजी आतों में जा रही थी बिक रही थी कोविड में तब भी कही लोग कह रहे थे समीदा बढ़िया मिले हवाई अड़े बिक रहे थे अड़ानी को दे दिया जयपूर का हवाई अड़ा त्रंतम पूर का हमारे यूपी का हमारे कोल ब्लोक बैस दिये जीस्टी नोट बंदी के नतीजे शामने हैं तब भी कई परचार करते थे कि मोदी जी कर रहे हैं तो सही कर रहे हैं अब भी कई लोग इसे प्रकार की बक्वाश करते हैं कैजी ये क्रिशी कानून एक बार आजमा के तो देखना चाहिए मैं कहता हूँ देश का किसान लाखो की संक्या में मोदी जी से पूछने हैं अगर एक फाइदा इस कानून का बता देखना एक मातर फाइदा कानून है क्या वो कह रहे है जो मंडी सरकारी बड़ी है उसके बार बड़े कोर्परेट्स बड़ी मंटीनेशन कंपनिया आखे मसफर जीतनी मर्जी आये जीतनी मर्जी का मतलब अगर एक आद्मी के पास पैशा है सारी चीजों का बंदारण कर सकता है पहले 1925 में कानून था कि आप इसको बंदारण नहीं करें और मैं बताना चाहूंगा इसके माध्य में से कि अलू और प्याज आवश्यक वस्तु अधिनियम 1925 में संसोद नहीं अलू प्याज इसी सरकार ने एक महिने पहले स्टोक शिमा लागू की है कि दो टन से ज़्यादा आप खुदरा में और 25 टन से ज़्यादा आप थोक में नहीं रशाएं सरकार खुद थूख के चाट रहे हैं एक फाइदा नहीं बता सकते लाखों किसान फाइदा पूछने आए हैं इसलिए मित्रों किसान के बेटे उने के नातर अपने धरम को समझो सोसल मेडिया पेश्कों परचारीत करो और ज्यादा से ज्यादा संक्या में इस शंगरस के है वो साक्षी बनो साती हमने गंगा नगर जिले की तरब से छोटी मोटी सेवा भी पिछले तीर चार दिन से लगा रखी है यह आप देश सकते हो रविंदर जी इसको थोड़ा दिखाओ यह हमने थोड़ी सेवा भी लगा रखी इसके बारे में बता हुआ बिकानेर का मशूर जो नमकीन गुजिया टैस्टी मिक्चर दाड बिकानेर के अंदर बड़ा मशूर पूरे देश के अंदर खादे पदार्त को खाया जाता है इस दिल्ली के अंदर हमारे साथी लेके आये हैं और निशुलक इसका वित्रण आम किसानों को इसका सवाद हमारे बीच में हमारे पदंपूर किसान सभा के उपदेक्ष बलराम जी नैन हमारे बीच में मौजूद हैं राम चंदर जी लोथिया एटा सिंगरासर माइनर के आंदुलन के सहयोजक बाही राकेश बिश्नोई फकीरवाली से हमारे साथी खोद साब और अरकेवाडा कल हमने रवानगी ली थी कडि़िवन 12बजे सीशी हेड से हजारों की तदाद के अंदर किसान कमीन पुरा और सीसी हेड से रवाना होते हुए सादू वाली के अंदर से पंजाब ओडरन करीबन दो बजे प्रवेश करते हुए दिल्ली के इंदर आज हम पहुंचे हैं और मैं तमाम किसान मित्रों से निमेदन करूँगा जो हमारे साथी सुनिल जी गोदारा ने बाई शोपतरा मेगवाल ने जो आर तारीक का बाहरतबंद का जो आहवान किया है व हमारे शहरों के अंदर निकाये चुनाव हो रहे हैं तमाम जो अटकले थी उनको नकारते हुए हमें आठ तारीक के भारतबंद को सफल बनाना है इसी उमीद के साथ कि आप किसान के साथ डटकर खड़े रहेंगे मैं आज के इस पेस्बुक लाइफ को आज विराम देता हू और जल्दी हम नई बात के साथ नए समाचार के साथ आपके समक्ष एक बार फिर हाजिर होंगे इनकलाब जिंदाबाद किसान एक तर जिंदाबाद